डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh के चैनल। तो देखिए, आज के वीडियो में हम बताने जा रहे हैं हिंदी गोधूलि किताब है आप लोगों का काव्यखंड पाठ नंबर ग्यारह, जिसका पाठ का नाम है लौट कर आऊंगा फिर, जिनके लेखक हैं जिवनान्द दास। तो इनके सबसे पहले जीवन परिचय के बारे में जानेंगे, फिर पाठ के बारे में जानेंगे और उसके बाद इस पाठ से कौन कौन vvi क्वेश्चन इस वर्ष आने वाला है, ये सारा चीज़ हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल Subscribe नहीं किए हैं तो नीचे लाल कलर का बटन दबाकर Subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो। और हाँ, ये वीडियो अपने दोस्त के पास या भाई बहन या कोई भी अगल बगल आपके कोचिंग स्कूल में पढ़ने वाला दोस्त है तो आप लोग व्हाट्सएप या फेसबुक के द्वारा उसके पास शेयर कर सकते हैं और वो भी कहानी को समझ सकता है और, और अच्छा से अच्छा मार्क्स ला सकता है। तो देखिए, सबसे पहले हम जान लेते हैं जिवनान्द दास के जीवन परिचय के बारे में। बंगला के सर्वाधिक सम्मानित एवं चर्चित कवियों में से एक है जिवनान्द दास का जन्म सत्रह फरवरी अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था। रविंद्रनाथ के बाद बंगला साहित्य के आधुनिक काव्य आंदोलन में गति देने वाले कवियों में जिवनान्द दास ही हैं। इनके समय में स्वच्छंदवाद एवं अलग हटकर कविता की नई सर्ववादी भूमि तलाश करना अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य था। इस कार्य में जिवनान्द दास की अग्रणी भूमिका रही। इन्होंने बंगला के जीवन में रस भरकर उसके जड़ों में पहचाना और उसे अपनी कविता के स्वर दिया। सिर्फ पचपन सा, पचपन साल में ही उम्र में जिवनान्द दास का निधन एवं मर्माहत दुर्घटना के सन उन्नीस सौ चौवन में हुआ। ये देखिए, यानी सिर्फ पचपन साल में इनकी मृत्यु हो, हो गई थी, यानी निधन हो गई थी इनकी। और ये जिस वर्ष में हुई थी वो वर्ष है उन्नीस सौ चौवन। आप लोग याद रखिएगा, ये परीक्षा में आप लोग को पूछ सकता है जिवनान्द दास का मृत्यु कब हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में, और जन्म तो अठारह सौ निन्यानवे में, ठीक है। और जान लीजिए जिवनान्द दास के प्रमुख रचनाएं, यानी उनकी रचना क्या या रचना कौन कौन से रचना किए थे। तो सबसे पहले जानिए, झरा पालक, धूसर पांडुलिपि, बनलता सेन, महापृथ्वी, सातटी तरार, तिमिर जीवनानंद दासेर श्रेष्ठ कविता, रूपसी बंगला, बेला अबेला कालबेला, मनहिंगम आदि। ये सभी रचनाएं थी। आप लोगों को ये बात समझ में नहीं आई होगी सारा रचना के बारे में। तो देखिए, इसको समझने लायक नहीं है, इसको याद कर लीजिए तो भी ठीक है, नहीं याद करेंगे तो भी ठीक है। ये सब आप लोग एग्जाम में आने वाला नहीं है, क्योंकि ये इससे vvi क्वेश्चन नहीं बनता है। इससे जो जन्म और मरण के बारे में बनता है। और भी कुछ पाँच छः क्वेश्चन है जो कि हम वीडियो को लास्ट में बताएंगे। सबसे पहले आप लोग जानिए भाषा शैली के बारे में। इन्होंने भाषा और भाव के दृष्टिकोण से नई शैली सोचकर जीवन दृष्टि को प्रतिष्ठित किया। कविता परिचय, यानी इस कविता में जिवनान्द दास जी क्या बताए हैं कविता के बारे में जान लीजिए। कविता परिचय के बारे में, प्रस्तुत कविता लौट कर आऊंगा फिर में कवि अपनी मातृभूमि एवं परिवेश के, के उत्कृष्ट प्रेम व्यक्त करते हैं। देखिए, वो अपनी मातृभूमि यानी जहाँ जन्म लिए हैं वहाँ के मातृभूमि जगह और परिवेश और वातावरण के बारे में बताते हैं इस कविता में, ठीक है। तो चलिए हम लोग पाठ के बारे में जान लेते हैं, यानी इस कविता के बारे में जान लेते हैं। प्रस्तुत कविता बांग्ला के सर्वाधिक सम्मानित एवं चर्चित कवि जिवनानंद दास द्वारा रचित है। इसमें कवि ने बांग्ला के प्रति अपने हार्दिक स्नेह के अभिव्यक्त किया है। कविता में कवि का अपनी मातृभूमि एवं परिवेश का उत्कृष्ट प्रेम अभिव्यक्त होता है। बांग्ला अपने नैसर्गिक सम्मोहन के साथ चुनिंदा चित्रों को संकेतित रूप में कविता में विन्यस्त है। इस नवसर जीवन के बाद भी इसी बांग्ला के एक फिर आने का लालसा मातृभूमि के प्रति कवि के प्रेम की एक मोहक और भंगिमा के रूप में सामने आती है। और ये जिवनानंद दास कहते हैं इसी दुनिया में फिर से एक बार आने की, यानी जो दुनिया है हमारा पृथ्वी है, यानी जो जिवनानंद दास की मातृभूमि है वहाँ पे जन्म लेने की बात करते हैं। कवि कहता है कि धान के खेत वाले बंगला में बहती नदी के किनारे मैं एक दिन लौटूंगा, हो सकता है मनुष्य बनकर न लौटूं। अबाबिल, ये जान लीजिए। तो जिवनानंद दास कहते हैं मैं एक बार लौटूंगा जरूर इस धरती पे, लेकिन हो सकता है मैं मनुष्य बनकर न लौटूं, कोई अन्य जीव जंतुओं में मेरा जन्म हो या अन्य जीव जंतु के रूप में मेरा यहाँ पे आना होगा, लेकिन एक बार कहते हैं मैं आऊँगा जरूर, यानी लौट कर आऊँगा जरूर। होकर या फिर कौवा होकर या भोर की फुटकी किरण के साथ धान के खेतों पर छाए कुहासे में कटहल के पेड़ की छाया में जरूर आऊँगा। ये सब बताते हैं। तो किसी ना किसी जीव में हम बनकर आने वाले हैं, चाहे कीड़ा मकोड़ा बन के या कोई जानवर बन के या सुंदर पक्षी बन के या धान के बैठने वाला कुछ भी, मतलब इस जीवन पे लौट कर आऊंगा फिर। यहाँ पे आप लोग पाठ का नाम भी देख सकते हैं, तो पाठ का नाम है लौटकर आऊंगा फिर। तो, तो उसी के अनुसार बताते हैं जिवनानंद दास। किसी किशोरी के हंस बनकर घुंघरू जैसे लाल लाल पैरों में दिन भर हरी हरी घास की गंध वाली पानी पर तैर रहूँगा। बंगाल की मलचली नदियाँ, बंगाल के हरे भरे मैदान जिसे नदियाँ धोती है, बुलाएंगे और मैं न आऊँ उन, उन्हीं के सजल नदियों के तट पर। यानी कहते हैं कि उन उनका नदी जब उनको बुलाएगा तो मैं न आऊँ, मैं तो ज़रूर आऊँगा। यानी वो बताते हैं इस धरती पे मैं फिर से लौट कर आऊँगा। वो, वो हो सकता है शाम की हवा में किसी उड़ते हुए उल्लू को देखो या फिर कपास के पेड़ से तुम ही उसे बोली सुनाई दे। हो सकता है तुम किसी बालक के घास वाली ज़मीन पर मुट्ठी पर उबले चावल को फेंकते देखो या फिर रूपसा नदी के मटमैले पानी के किसी लड़के को फटे उड़ते पाल की नाव तेजी से ले जाते देखो या फिर रंगीन बादलों के मध्य उड़ते सारस को देखो। अंधेरे में मैं उनके बीच ही हो जाऊंगा।
तुम देखना मैं जरूर आऊँगा। तो ये बताते हैं तुम लोग देखना मैं जरूर आऊँगा। कवि ने बंगला का जो दृश्य चित्र इस कविता में उतारा है वह तो मोहक है ही और गहरी छाप छोड़ता है। इसके साथ ही कवि ने अंधेरे के साथ होने का उल्लेख द्वारा कविता के नई ऊंचाई दी है। यह अंधेरा है, बंगला का दुख दर्द, गरीबी का पीड़ा इस परिवेश में होने की बात से यह कविता बंगाल के दृश्यों, चित्रणों और चित्रों के कवि के मातृभूमि प्रेम और मानवीय भाव बोध को अनूठी कृति बन गई। यही बताते हैं कि मैं एक दिन जरूर आऊँगा। जिसे आप लोग इसे किसी को गरीब मानते हैं, किसी को धनी मानते हैं, किसी को बेकार मानते हैं, किसी को अच्छा मानते हैं, लेकिन किसी को कुछ मानने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा खराब, भला बुरा, धनी गरीब, कोई किसी को नहीं मानने वाला, क्योंकि को, हर कोई मनुष्य एक ना एक दिन यहाँ पृथ्वी छोड़ कर जाएगा और वही किसी न किसी रूप में आ सकता है। तो उसका आने का यानी कभी उसको महान आप मानेंगे, कभी उसको बेकार मानेंगे। तो हो सकता है आ, आपका सोच गलत हो, क्योंकि जो लेखक है, मान के चलिए जिवनान्द दास लेखक हैं और इनको एक बार कवि बन गए और अच्छा काम किए तो अच्छे मान रहे हैं, और हो सकता है गरीब के घर या बेकार आदमी के घर इनका जन्म हुआ तो इनको बेकार मानने लगेंगे। तो ये देखिए दुखद की बात है। ये जान लीजिए कि हर जीव अच्छा होता है, बस उस, उसको अच्छे कर्म करना होता है और अच्छा बनना होता है। बाकी सभी जीव अच्छा है, कोई जीव खराब नहीं है और कोई गरीब नहीं, कोई धनी नहीं। यही जीवनानंद अपनी कहानी में बताना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जान लेते हैं कि इस पाठ से कौन-कौन क्वेश्चन vvi है और कौन-कौन क्वेश्चन इस वर्ष आ सकता है। तो जान लीजिए, जैसे मैं देखिए लौट कर आऊँगा फिर कविता में कवि एक बार फिर कहाँ आने की लालसा व्यक्त करता है। तो ये आप लोग का मातृभूमि बंगाल में आने के बात करते हैं। ऐसे तो पृथ्वी पर कहीं भी आ सकते हैं, लेकिन बंगाल में अपनी मातृभूमि यानी जहाँ जन्म ले चुके हैं वहीं जन्म लेने के यानी आने की बात करते हैं। जिवनान्द दास किस भाषा के रचनाकार हैं? तो ये जान लीजिए बंगला भाषा के। ये तो आप लोग ध्यान दीजिए, ये क्वेश्चन इस बार लिख लीजिए कि आप लोग को आएगा ही आएगा, ठीक है। जिवनान्द दास कौन थे? तो जिवनान्द दास यथार्थवादी थे, ठीक है। जिवनान्द दास की रचना कौन सी है? तो रचना देखिए अनेक है, लेकिन चार ऑप्शन आप लोगों को देने वाला है इस परीक्षा में। चारों ऑप्शन में से ध्यान से मारिएगा। इसे मान चलिए झारा पालक है तो आप लोग झारा पालक पे मार दीजिएगा। जो भी आप लोग का लेखक, मैं कहानी के शुरू में ही बता दिया हूँ। और हाँ, अगर आप इसको अच्छे से नहीं समझें तो इस वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, ठीक है। उल्लू की बोली किस पेड़ से सुनने की बात कही है कवि ने? उल्लू की बोली जो सुनने की बात करते हैं तो किस पेड़ से? तो वो करते हैं कपास के पेड़ से, ठीक है। शाम की हवा के साथ किस पक्षी के उड़ने की कल्पना की गई है? तो ये उल्लू को, उल्लू को शाम को मतलब हवा के साथ उड़ने को बताया है, यानी शाम को उड़ता है उल्लू। कवि क्या बनकर तैरते रहने की कामना करते हैं? तो ये करते हैं हंस, हंस घुंघरू बांधकर ये कल्पना करते हैं, ठीक है। और, और इसके बाद जानिए इनमें कौन सी कृति जिवनान्द दास की नहीं है? तो जिवनान्द दास की ऐसे तीन चार कृति आप लोग याद रखिए, ऑप्शन में जो भी दे सकता है। तो इसको कोई फिक्स नहीं है तो कौन नहीं है, क्योंकि दस क्वेश्चन मान के चलिए आप लोगों को देगा और उसमें से एक क्वेश्चन यानी एक का आंसर होगा। तो एक क्वेश्चन आप लोग तीन चार क्वेश्चन मतलब ये जो रचना है उसका याद कर लीजिएगा तो आप लोग सही से सही आंसर कर पाएंगे। जिवनान्द दास का जन्म कब हुआ था, तो ये जान लीजिए फिर से, सत्रह फरवरी अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था, ठीक है। लौटकर आऊंगा फिर की कविता कौन है, तो ये है राष्ट्रीय चेतना की है और, और इनके लेखक हैं जिवनान्द दास। तो सबसे पहले और एक जान लीजिए जिवनान्द दास की मृत्यु कब हुई थी, तो ये हुई थी उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है। तो आप लोगों को ये याद रखना है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करके जाइए और अपने दोस्त के पास शेयर कर दीजिए। और मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो जरूर से जरूर Subscribe कर लीजिए, क्योंकि आने वाला है एक और अच्छा वीडियो और vvi क्वेश्चन वाला जो कि आप लोग को जानना बहुत जरूरी है, इस, इस वर्ष के matric की परीक्षा में आने वाला है। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।